इस वीडियो में हम देखेंगे अंशतः करयोग्य भत्ते, पार्टली टैक्स अलाउंसेस में पहला पॉइंट जिसका नाम है मकान किराया भत्ता, हाउस रेंट Allowance. अंशतः करयोग्य भत्तों में हमें ये देखना है कि इन भत्ते वो हैं जो एक सर्टेन शर्तें पूरी करते हों या सर्टेन कंडीशंस पूरी करते हों, तो इसमें से वो राशि, कुछ राशि आपकी करमुक्त होगी, बाकी बची हुई कर योग्य होगी। ये पूरा करमुक्त भी हो सकता है, ये पूरा कर योग्य भी हो सकता है। ये सिचुएशन पर और कंडीशन डिपेंड करेगा कि क्या सिचुएशन है, किन शर्तों को पूरी कर रहा है, उसके बेस पर वो तय होगा कि वो कर योग्य है, करमुक्त है या कुछ हिस्सा कर योग्य कुछ हिस्सा करमुक्त है। तो मकान किराया भत्ते में जो पहली सिचुएशन है ये है कि यदि कर्मचारी स्वयं के मकान में रहता है या फिर किसी ऐसे मकान में रहता है जिसका उसको किराया नहीं चुकाना पड़ रहा, यानी उसको किराया देना ही नहीं है, या तो खुद के मकान की वजह से या फिर किसी रिश्तेदार या दोस्त के मकान में रहने की वजह से यदि किराया नहीं देता है, तो ऐसे मकान के लिए यदि आपको कोई हाउस रेंट Allowance मिलता है तो वो पूर्णतः कर योग्य होगा। वो पूरी राशि आपकी टैक्सेबल है, पूरी आपको इनकम में जोड़ के दिखानी है। लेकिन यदि आपका जो कर्मचारी है, जो जो करदाता है, जो भी शब्द आप काम में लेना चाहें, वो यदि किराए के मकान में रहता है तो फिर हम तीन राशियों की गणना करेंगे। इन तीन राशियों में जो सबसे कम होगा वो करमुक्त होगा, शेष राशि हमारी कर योग्य होगी। इसमें पहला पॉइंट है एचआरए की वास्तविक प्राप्त राशि, यानी कितना पैसा हमें प्राप्त हुआ है हाउस रेंट Allowance के लिए। चुकाया गया किराया, यानी उसने मकान के लिए कितना किराया चुकाया है, माइनस सैलरी का टेन परसेंट। यहाँ पे सैलरी से क्या मीनिंग है वो मैं आपको आगे समझाऊंगी। अब इससे आपको इतना ध्यान रखना है कि सेकंड पॉइंट है हमारा चुकाया गया किराया माइनस सैलरी का टेन परसेंट। और तीसरा जो पॉइंट है उसमें यदि कर्मचारी दिल्ली, मुंबई, कोलकाता और चेन्नई यानी मेट्रो सिटीज़ में रहता है तो हम लेंगे सैलरी का फिफ्टी परसेंट, अदरवाइज़ हम लेंगे सैलरी का फोर्टी परसेंट। ये तीन राशियों की गणना करेंगे, जो सबसे कम होगा वो हमारा करमुक्त होगा। अब यहाँ पे जो सैलरी का मतलब है, इसमें पहली बात तो ये है कि संबंधित अवधि से आशय हमें उस अवधि से है जिसमें एचआरए प्राप्त हुआ है, यानी जिन महीनों के लिए हमें एचआरए प्राप्त हुआ है उस अवधि का ही हमको वेतन लेना है। और वेतन में हमें क्या क्या लेना है, उसमें फर्स्ट आपको लेना है मूल वेतन, यानी बेसिक सैलरी तुम्हारी आएगी आएगी। कमीशन ऑन सेल्स भी इसमें हमेशा आएगा आपका, बिक्री पे कमीशन। महंगाई भत्ता का नियम है कि यदि क्वेश्चन में स्पष्ट सूचना है, यानी महंगाई भत्ते के साथ ये लिखा हुआ है कि यदि यह सेवा शर्तों के अनुसार है, ऐसा लाइन लिखी हुई है, तब तो हमको महंगाई भत्ता जोड़ना है, नहीं तो हमें महंगाई भत्ता नहीं जोड़ना।
इसके अलावा एक तरीका और है चेक करने का कि यदि क्वेश्चन में ये लाइन लिखी हुई नहीं है कि सेवा शर्तों के अनुसार है तो हम पूरा क्वेश्चन पढ़ के देखेंगे। यदि रिटायरमेंट बेनिफिट्स यानी सेवानिवृत्ति का कोई भी लाभ जैसे प्रोविडेंट फंड, ग्रेचुटी, पेंशन, किसी की भी गणना के लिए यदि किसी की भी राशि निकालते समय हमें वेतन में डीए को शामिल किया है तो फिर डीए आपका यहाँ पर भी ऐड किया जाएगा। एक बार मैं फिर रिपीट कर रही हूँ, बेसिक सैलरी इसमें हमेशा आएगी। कमीशन ऑन सेल्स, ये कमीशन ऑन सेल्स है, कमीशन ऑन सैलरी नहीं है। विक्रय पर कमीशन है वो आपको हमेशा जोड़ के दिखाना है। महंगाई भत्ता या तो इस पर सूचना होगी कि सेवा शर्तों के अनुसार लिखा हुआ होगा तो जोड़ना है, या फिर कोई भी रिटायरमेंट बेनिफिट जैसे पीएफ, ग्रेचुटी, पेंशन, उसके हम राशि की गणना करते हैं तो उस राशि की गणना करते समय यदि मूल वेतन के साथ डीए को भी जोड़ा गया है तो फिर हम डीए को वेतन में जोड़ेंगे एचआरए के लिए। यदि वहाँ शामिल नहीं किया गया है तो हम यहाँ पर भी इसको नहीं जोड़ेंगे। दो बातें हमें और ध्यान रखनी है। यदि किराए की राशि एक लाख रुपए पर ईयर से ज़्यादा है तो मकान मालिक का पैन कार्ड की कॉपी हमको लगानी पड़ेगी रिटर्न फाइल करते समय। यदि आप पैन कार्ड की कॉपी नहीं लगाते हैं तो फिर हमें कर मुक्ति प्राप्त नहीं होगी। इसी तरह यदि किराया पचास हज़ार पर मंथ से ज़्यादा है तो फिर यहाँ पे जो कर्मचारी यानी जो किराएदार है उसकी ड्यूटी बनती है कि टैक्स का फाइव परसेंट वो टीडीएस काटेगा, यानी फाइव परसेंट उद्गम स्थान पे कर काट के शेष राशि का भुगतान करेगा। यदि उस पर टीडीएस नहीं काटा गया है, उद्गम स्थान पे कर की कटौती नहीं की गई है, तो फिर ये राशि कर मुक्ति उसको प्राप्त नहीं होगी। यहाँ पे टीडीएस का मतलब है, उद्गम स्थान पे कर की कटौती का मतलब है कि सामान्यतः हम 12 महीने जो गत वर्ष की अवधि होती है उसमें पूरी राशि की गणना करते हैं इनकम की, और फिर हम गत वर्ष की समाप्ति पर गणना करके टैक्स चुकाते हैं। लेकिन कुछ इनकम ऐसी होती है जहाँ पर Income Tax डिपार्टमेंट को लगता है कि शायद हो सकता है कि इस पर हमें आगे कर प्राप्त नहीं हो या फिर जिसको इनकम मिल रही है वो कर नहीं चुकाएगा, तो ऐसी कुछ इनकम पे सरकार ने, Income Tax डिपार्टमेंट ने ये नियम बना दिया है कि जैसे वो इनकम जनरेट होगी, जैसे अराइज होगी, यानी जहाँ पे भी भुगतान की घटना घटेगी वहीं पर ही भुगतान करने वाला उस पर टैक्स काट के जमा कराएगा। जिसको इनकम प्राप्त हुई है यदि उसका टैक्स बन रहा है तब तो ठीक है, यदि वो कहता है कि मेरा टैक्स नहीं बनता है फिर भी मेरा टैक्स काट लिया गया है, तो रिटर्न फाइल करके इसमें रिफंड क्लेम कर देगा, तो जो भी टैक्स काटा गया है वो उसको वापस मिल जाएगा। तो इन बातों का ध्यान रखते हुए चलिए इस एग्जाम्पल के साथ देख लेंगे हम। इस एग्जाम्पल में हमें पांच अलग स्थितियां दे रखी हैं और आपको निकालना है कितनी राशि इसमें कर मुक्त है। इसमें अन्य सूचनाओं में लिखा हुआ है कि कर्मचारी टी को जो महंगाई भत्ता मिलता है वो सेवा शर्तों के अनुसार है, यानी P Q R S T में से सिर्फ टी का जो डी ए है, जो महंगाई भत्ता है, वो सेवा शर्तों के अनुसार है, तो जो आपको शामिल करना है वेतन में। टी के अलावा बाकी किसी भी स्थिति में आपको डी ए शामिल नहीं करना है।
कर्मचारी एस अपने स्वयं के मकान में रहता है, तो एस स्वयं के मकान में रहता है मतलब किराया नहीं चुका रहा है, तो एस का जो एचआरए होगा वो हमारा पूर्णतः कर योग्य होगा। अब हम फर्स्ट सॉल्व करेंगे पी। पी चूँकि यहाँ पे किराए के मकान में रहता है, इसकी सैलरी है चालीस हज़ार, डीए हम जोड़ेंगे नहीं क्योंकि डीए सेवा शर्तों के अनुसार नहीं लिखा हुआ है, बोनस ऐड होता नहीं है, कमीशन सेल्स की सूचना नहीं है। एचआरए यहाँ पे मिला है पाँच हज़ार, किराया चुकाया हमने छः हज़ार, रहता है ये इंदौर में। तो यहाँ पे फिर हम तीन राशियों की गणना करेंगे, चूँकि किराया लिख लेते हैं हम पी की, तो यहाँ पर पहली चूँकि किराया चुका रहा है तो पहली राशि इसमें हो जाएगी actual amount received of HRA. Second राशि हम निकालेंगे चुकाया गया किराया minus ten percent of salary, चूँकि इंदौर में रहता है तो थर्ड हमारा आ जाएगा यहाँ पर फोर्टी परसेंट ऑफ सैलरी। वैसे सैलरी में नॉर्मल कोर्स में तीन चीज़ें आती हैं, पर यहाँ पे सैलरी में सिर्फ बेसिक सैलरी आएगी क्योंकि कमीशन ऑन सेल्स की यहाँ पर सूचना नहीं है और डीए के लिए यहाँ पर लिखा हुआ नहीं है, सेवा अनुसार है तो इसमें डीए भी शामिल नहीं करना है। तो यहाँ पर हमारा एचआरए है पाँच हज़ार, किराया चुकाया हमने छः हज़ार और सैलरी है हमारी यहाँ पे चालीस हज़ार। तो एक्चुअल अमाउंट रिसीव्ड आ जाएगी हमारी यहाँ पर, एक्चुअल अमाउंट रिसीव जो हमें यहाँ पे मिली है वो है हमारी यहाँ पर पाँच हज़ार। चुकाया गया किराया है यहाँ पे छः हज़ार माइनस सैलरी, सैलरी है हमारी यहाँ पे चालीस हज़ार, तो यहाँ पर आ जाएगा टेन परसेंट ऑफ चालीस हज़ार। रहता ये इंदौर में है तो थर्ड आ जाएगा फोर्टी परसेंट ऑफ चालीस हज़ार, तो ये आ जाएगा हमारा पाँच हज़ार, छः हज़ार माइनस चार हज़ार यानी ये आ जाएगा हमारा दो हज़ार और forty percent of forty thousand ये हमारा आ जाएगा सोलह हज़ार। अब तीनों में से जो सबसे कम है तो सबसे कम राशि यहाँ पे दो हज़ार है, तो यहाँ पे जो हमको एग्जेम्पशन मिलेगा यानी जो कर मुक्ति हमें मिलेगी, यहाँ पे एग्जेम्पशन का मतलब है कर मुक्ति, जो कर मुक्ति हमें मिलेगी यानी दो हज़ार रुपये तक की इनकम पे हमें टैक्स नहीं चुकाना है, ये इनकम में शामिल नहीं होगा, तो यहाँ पे कर मुक्ति आ जाएगी दो हज़ार रुपये की। एक एग्जांपल और समझा देती हूँ, जैसे क्यू का अपन देखें तो क्यू की यहाँ पे सैलरी है पचास हज़ार, डीए है यहाँ पर छः हज़ार, इसका डीए भी सेवा शर्तों के अनुसार नहीं है तो आपको ऐड नहीं करना है, बोनस ऐड होता नहीं है, कमीशन से सूचना इसमें भी नहीं है, एच आर ए पच्चीस हज़ार है, रेंट पे सत्ताईस हज़ार है और रहता ये जयपुर में है। तो यहाँ भी हम तीन राशियों की गणना करेंगे क्यू के लिए। फर्स्ट वास्तविक प्राप्त राशि यहाँ पर है एच आर ए की पच्चीस हज़ार, सेकंड चुकाया गया किराया है यहाँ पे सत्ताईस हज़ार माइनस सैलरी का टेन परसेंट, रहता ये जयपुर में है तो अपन निकाल देंगे सैलरी का फोर्टी परसेंट।
यहाँ पे जो सैलरी है उसमें सिर्फ बेसिक सैलरी आ जाएगी हमारी पचास हज़ार, तो यहाँ आ जाएगा टेन परसेंट ऑफ पचास हज़ार, यहाँ आ जाएगा फोर्टी परसेंट ऑफ पचास हज़ार। तो पहली राशि हमारी आ रही है पच्चीस हज़ार, दूसरी आ जाएगी सत्ताईस हज़ार माइनस पाँच हज़ार यानी बाईस हज़ार, और तीसरी आ जाएगी हमारी बीस हज़ार। अब हम तीनों को कंपेयर करेंगे। यहाँ पे जो सबसे न्यूनतम राशि है वो है बीस हज़ार, तो यहाँ पे जो कर मुक्ति होगी हमारी, जो एग्जेम्पशन यहाँ पर होगा वो हो जाएगा हमारा बीस हज़ार रुपये। तो ये तरीका है हमारा एच आर ए सॉल्व करने का। अब आप लोगों को इसमें आर वाला जो पॉइंट है वो अपने आप ट्राई करना है, एस अपने आप ट्राई करना है, टी अपने आप ट्राई करना है। मैं सिर्फ इतना बता देती हूँ, यहाँ पर एस के लिए सूचना है नीचे कि स्वयं के मकान में रहता है, तो यहाँ पे एच आर ए आपका पूर्णतः कर योग्य हो जाएगा बीस हज़ार रुपये का। इसको कर मुक्ति स्वीकृत नहीं होगी क्योंकि इसने किराया नहीं चुकाया है। ऐसे टी को जब सॉल्व करेंगे तो टी में आप देखिए यहाँ पे कमीशन ऑन सेल्स भी दे रखा है और टी का जो महंगाई भत्ता है वो सेवा शर्तों के अनुसार है। तो यहाँ पर जो सैलरी आएगी वो पचास हज़ार बेसिक सैलरी, पाँच हज़ार डी ए और आठ हज़ार कमीशन, यानी सिक्सटी थ्री थाउजेंड हमारी सैलरी होगी। इसको ट्राई करना है, यदि करने के बाद भी कोई दिक्कत आती है तो फिर मेरे से पूछना है। इसके अलावा आपको एग्जाम्पल नंबर सात और आठ भी ट्राई करना है, उसमें कोई दिक्कत आती है तो वो भी मुझसे फिर पूछना है, व्हाट्सएप पे या फ़ोन से, जैसे भी आपको पूछना हो।